जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel tejasacademy plus में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नई शिक्षा नीति के बारे में। नई शिक्षा नीति को जो केंद्र सरकार है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पास कर दिया है, तो उसके बारे में चर्चा करेंगे। इसके पास होने के बाद, इसके लागू होते ही क्या-क्या परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे, तो जो मुख्य बिंदु है उसको हम देखते हैं। देखिए, पहली पॉइंट हमने क्या बनाया है, S S R A state school regulation authority बनेगी, जिसके चीफ जो शिक्षा विभाग से जुड़े होंगे, इनके जो चीफ होंगे उनको डायरेक्ट जुड़े होंगे शिक्षा विभाग से। तो इससे काफ़ी सुधार आएगा शिक्षा विभाग में, जो भी प्रबंधन है उसको सुधार मिलेगा। ठीक है, अगला जो परिवर्तन हुआ है वो है आपका four year B integrated B Ed, two year B Ed और 1 ईयर बी एड। तो इसमें क्या है आगे मैं बताऊंगा। 4 साल का बी एड किसके लिए है, तो 2 साल का बी एड किसके लिए है और 1 साल का बी एड के लिए किसके लिए है। तो इसमें स्पेशली है 4 साल का जो ट्वेल्थ के बाद जो बी एड करना चाहता है तो उसके ग्रेजुएशन प्लस साथ में बी एड हो जाएगा। जैसे बी ए एल एल बी 5 वर्ष का होता है जिसमें आपको ग्रेजुएशन और एल एल बी की डिग्री मिलती है, वैसे सेम सिस्टम यहाँ पे बी एड जो 4 साल का हो रहा है उसमें प्रोसेस होगा। और 2 साल का बीएड उनको होगा जो ग्रेजुएशन करके बीएड करेंगे, और 1 साल का बीएड उनके लिए होगा जो पीजी करके यानी परास्नातक करके करेंगे। ठीक है, अगला पॉइंट हम तीसरा देखते हैं, ई सी सी ई, जो क्या होता है early childhood care and education के अंतर्गत प्राइमरी शिक्षा आंगनवाड़ी, इसको थोड़ा सा कट रहा है, आंगनवाड़ी स्कूलों के माध्यम से इसमें क्या होगा, जो काउंसलिंग होगा बच्चों का जो छोटे स्तर पे, वो किया जाएगा। किसके तहत, E C C E early childhood care and education के अंतर्गत प्री प्राइमरी शिक्षा, जो प्री प्राइमरी शिक्षा होती है जैसे प्लेवे होता है उसको लागू किया जा रहा है। एक तरह से प्लेवे मान के चलिए प्री प्राइमरी शिक्षा। पहले तो होता है प्राइमरी जो एक से होता है, लेकिन एल के जी यू के जी जो इंग्लिश मीडियम का जो स्कूल होता है उसमें हम देखने को पाते हैं, लेकिन सरकारी संस्था में ऐसा नहीं है। तो प्री प्राइमरी स्कूल जिसको E C C early childhood care and education बोलेंगे। देखिए, टेट लागू होगा U P to secondary level, यानी यूपी लिखा है मतलब up to secondary level, sorry, TET लागू होगा अप टू सेकेंडरी लेवल तक, सेकेंडरी लेवल तक टेट, टेट को लागू कर दिया जाएगा, जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है सभी राज्यों में या केंद्र, केंद्र स्तर पे। तो शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों से हटाया जाएगा, ये बहुत बड़ा पॉइंट है। इसमें क्या होता है, अतिरिक्त भार पड़ जा रहा था शिक्षकों पे, जिससे ये समस्या आ रही थी, इस पे शिकायत चल रही थी बार बार कि बार बार ड्यूटी लगाने से ये अध्यापन में उतना समय नहीं दे पाते हैं, उतनी गुणवत्ता नहीं दे पाते हैं। तो ये शिक्षण कार्यों से इनको हटा के दूसरे कार्यों में जहाँ लगाया जाता था उसको कम किया जाए। सिर्फ चुनाव में ड्यूटी लगेगी, बीएलओ ड्यूटी से शिक्षक हटेंगे, एमडीएम से भी शिक्षक हटेंगे, यानी एमडीएम का जो भी ड्यूटी लगता था और बीएलओ दोनों ड्यूटी लगती थी शिक्षकों की, तो उससे हटा दिया जाएगा, उसमें नहीं काम करवाया जाएगा इनको। ठीक है, स्कूलों में S M C, एसडीएमसी के साथ एससीएमसी यानी स्कूल कॉम्प्लेक्स मैनेजमेंट कमेटी। देखिए, स्कूलों में कमेटी बनाया जाना ये काफ़ी बड़ी बात है कि कोई समस्या होती है तो डायरेक्ट उस कमेटी को संज्ञान देकर उस समस्या का समाधान किया जा सकता है, चाहे वो छात्र स्तर पे हो चाहे वो शिक्षक स्तर पे हो। तो इन दोनों समस्याओं का समाधान कमेटी के माध्यम से किया जा सकता है, नहीं तो उसकी सुनवाई समझ में नहीं आता है, सुनवाई हम करें किसके पास जाएँ जो इसकी सुनवाई करे। सातवां है, शिक्षक नियुक्ति में डेमो, स्किल टेस्ट और इंटरव्यू भी शामिल किए जाएंगे। ये बहुत अच्छी बात है। आप देखते हैं जैसे कई इंटरव्यू आता है, चाहे बिहार से चाहे यूपी से, तो लोग उसमें शिक्षकों से छोटे छोटे प्रश्न पूछे जाए मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति के बारे में, तो वो नहीं बता पाते हैं। तो ये धांधली का सिस्टम हो जाता है, कई बार वो डायरेक्ट अप्रोच कर लिया जाता है। तो इसमें डेमो टेस्ट करवाया जाएगा, स्किल टेस्ट करवाया जाएगा और इंटरव्यू भी शामिल किया जाएगा शिक्षकों की नियुक्ति के लिए। तो ये चाहे वो प्राइमरी लेवल के टीचर हो, सेकेंडरी हो या फिर हायर सेकेंडरी हो या फिर यूनिवर्सिटी लेवल के शिक्षक हो, सबके लिए ये नियम होगा। देखिए अब इसमें ट्रांसफ़र पॉलिसी, सॉरी ये थोड़ा सा कुछ मैनेज नहीं हो पा रहा है, इसको मैं सही करता हूँ। ओके, हम्म, ये देखते हैं, नई ट्रांसफ़र पॉलिसी आएगी जिसमें ट्रांसफ़र लगभग बंद हो जाएंगे, ट्रांसफ़र सिर्फ पदोन्नति पर होंगे। यानी अभी लोग देखते हैं कि अपने गांव घर के आसपास करवा के लोग यहाँ पे ट्रांसफ़र करवा लेते हैं। इसमें रिश्वत वगैरह भी काफ़ी चलता है। अगर प्राइमरी लेवल पर बात करें तो बीएसए को लेकर या फिर जो भी यहाँ पे प्रोफेसर लेवल पे देखते हैं तो एम एच आर डी वगैरह में यू जी सी से संबंधित जो भी कहीं से जुगाड़ उगाड़ लगा के लोग जुगाड़ करके इधर से उधर प्रोन्नति ट्रांसफ़र करवा लेते थे। तो उस पर रोक लगाने के लिए, यानी आपका कोई प्रमोशन होगा तभी आपको एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र किया जाएगा। ग्रामीण इलाकों में स्टाफ क्वार्टर बनाए जाएंगे केंद्रीय विद्यालयों की तर्ज पर, यानी जो के वी सी होते हैं, के वी एस, सॉरी के वी सी बोल रहा हूँ, के वी एस होते हैं, उसमें स्टाफ को जो भी मतलब शिक्षक होते हैं उनको क्वार्टर दिया जाता है। तो ग्रामीण स्तर पे लोगों को क्वार्टर नहीं मिल पाता है तो काफ़ी दिक्कत होती है, तो दूर से आते जाते हैं, ट्रैवल करते हैं तो देर से पहुंचते हैं और इसमें काफ़ी मतलब अनियमितता रहती है। इस वजह से उनको क्वार्टर टाइप का बना के दिया जाएगा, जैसे रेलवे कॉलोनी वगैरह को दिए जाते हैं। तो ये अच्छी बातें हैं। आगे हम चलते हैं, क्या है, आरटीई को कक्षा बारह तथा तक या अठारह वर्ष की आयु तक लागू किया जाएगा। राइट टू एजुकेशन जो है, जैसे उसको बारह तथा तक या अठारह वर्ष की आयु तक, इसको बढ़ाने की बात की जाए, बारह से अठारह वर्ष की आयु तक किया जाएगा राइट टू एजुकेशन जो हमारा कानून है। मिड डे मील के साथ हेल्थी ब्रेकफास्ट भी स्कूलों में दिया जाएगा। जैसे अभी मिड डे मील दिया जा रहा था तो इसमें भी बहुत सारे मिड डे मील में करप्शन बहुत ज़्यादा है, प्रधान वगैरह मिलके, प्रधानाचार्य मिलके इसको करप्शन कर रहे हैं। दाल आता है तो उसमें केवल पानी रहता है, दाल दिखाई नहीं देता है। दूध आता है पानी वाले दूध मिक्स किए जाते हैं। खाने कई बार खा के लोग बीमार हो जाते हैं बच्चे, तो उसकी काफ़ी शिकायत आई है। तो इसको एक अथॉरिटी बनानी चाहिए जो काफ़ी सख्त हो और इस पर कड़ी कार्रवाई की जाए अगर कोई ऐसा कार्य करते हुए उसमें आरोपित होता है तो।
ठीक है, थ्री लैंग्वेज बेस्ड स्कूली शिक्षा होगी, यानी तीन भाषाओं का वहाँ पे होगा विकल्प होगा आपके पास। ती, तीन स्तरीय होती है पहले, अभी तो हिंदी इंग्लिश मीडियम होती है, अब एक भाषा क्या चुनेंगे उसको देखिए, थ्री लैंग्वेज बेस्ड होगा। फॉरेन लैंग्वेज कोर्स भी स्कूल में शुरू होंगे, यानी फॉरेन फॉरेन लैंग्वेज फ्रेंच हुआ, जर्मन हुआ, रशियन हुआ, चाइनीज़ हुआ, जापानीज़ हुआ, इन सबको होगा। ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। ये हमारी जो आने वाली मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम है, हम वर्ल्ड के साथ पैरेलल होने वाले हैं, तो हमको फॉरेन लैंग्वेज, देखिए लैंग्वेज जितनी ज़्यादा आप सीखेंगे उतनी ज़्यादा आपका ब्रेन शार्प होता है। हमें संस्कृत सीखना चाहिए। कितने लोगों को संस्कृत नहीं आता, संस्कृत सब्जेक्ट के रूप में पढ़ जाते हैं, लेकिन वो संस्कृत जो सुचारू रूप से बोलने नहीं आता है, लिखने नहीं आता, बस वो किताबों को रट लेते हैं। तो ये जो संस्था चली आ रही है, जो शिक्षा नीति चल रही है, इसमें बहुत बड़ा परिवर्तन होना आवश्यक था और ये अच्छा कदम है एक तरह से आगामी भविष्य के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, विज्ञान और गणित को बढ़ावा दिया जाएगा। ये ज़रूरी था क्योंकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए हमें इस पे ध्यान देना है, क्योंकि हमारा हेल्थ सेक्टर या डिफेंस सेक्टर इन्हीं सब वजहों से दूसरे पे निर्भर है, चाहे अमेरिका हुआ चाहे ब्रिटेन, फ्रांस। आज राफेल आ रहा है, हम इतने खुश हो रहे हैं कि राफेल आ रहा है, अगर वही राफेल हम अपने वहाँ बनाते तो हमें कितनी खुशी होती। तो ये बात की कसक है हमें, लेकिन फिर भी ये राफेल आ रहा है तो स्वागत करना है उसका, क्योंकि हमारे डिफेंस सिस्टम को थोड़ी सी सफलता ज़रूर मिलेगी कि आगे एक कदम आगे बढ़ सके। लेकिन अभी भी हम उतने तैयार नहीं हैं जितना मीडिया के द्वारा दिखाया जा रहा है कि हम वायुसेना में ये कर देंगे वो कर देंगे। सच्चाई कड़वी होती है, लेकिन इसको स्वीकार करना आपको ज़रूरी है। हर सीनियर सेकेंडरी स्कूल में साइंस और मैथ विषय अनिवार्य होंगे, यानी सीनियर सेकेंडरी अब साइंस और मैथ कंपलसरी कर दिया जाएगा। स्थानीय भाषा भी शिक्षा का माध्यम होगी, अगर कहीं की स्थानीय भाषा कोई है तो उसको भी शिक्षा का माध्यम बनाया जाएगा। ठीक है, बोडो वोडो वगैरह जो भी है, आसामी है, उसको भी शिक्षा का माध्यम बनाया जाएगा। एनसीईआरटी पूरे देश में नोडल एजेंसी होगी। अब नोडल एजेंसी स्थापित करने के बाद शायद एनसीईआरटी एक काफ़ी अच्छी संस्था है और इसके पुस्तक आप गुणवत्ता जानते ही हैं। यूपीएससी की हम लोग तैयारी की है तो उसे एनसीईआरटी दोबारा पढ़ना पड़ता है। क्यों हमें दोबारा पढ़ना पड़ता है? क्योंकि हमें एनसीईआरटी नहीं पढ़ाया गया, हमें जो एक अलग राज्य से अलग बोर्ड से पढ़े हैं तो उस बोर्ड की किताबें चलेंगी, क्यों एनसीईआरटी नहीं? तो नोडल एजेंसी एनसीईआरटी होगी। इस चीज़ का मैं काफ़ी, मैंने भी कई बार इसके लिए पत्र भी लिखे थी पीएमओ को कि भाई एनसीईआरटी को क्यों ऐसा नहीं जो केंद्र स्तर से ही इसको लागू कर दिया जाए, सबके लिए ये एक तरह से अनिवार्य कर दिया जाए, इसका कोई विकल्प ना हो। तो एनसीईआरटी पूरे देश में नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करेगी। अब आगे इसके कार्य को हम देखेंगे क्या इसकी कार्य गतिविधि होती है। नेक्स्ट है, स्कूलों में राजनीति और सरकार का हस्तक्षेप लगभग समाप्त हो जाएगा। इसमें राजनीति वाला सेक्शन देखते हैं क्या समाप्त करने की बात की जा रही है, इसको स्पष्ट नहीं बता सकते हैं। राजनीति एक तो छात्र संघ स्तर पर राजनीति होती है, वो हस्तक्षेप की बात की जा रही है या किस किसकी बात कर रही है, तो इसका क्लियरिफिकेशन नहीं है मुझे। अगर छात्र संघ को अगर समाप्त किया जाएगा तो देखते हैं इसमें क्या परिवर्तन आते हैं। कई जगहों पे तो ये, ये स्टूडेंट यूनियन है, कहीं पे स्टूडेंट काउंसिल है, तो किस स्तर पे ये बात की जा रही है इसका कोई कंफर्मेशन नहीं। जैसे आपको सटीक जानकारी मिलेगी मैं बस बता दूंगा।
क्रेडिट बेस्ड सिस्टम होगा जिससे कॉलेज बदलना आसान होगा, सरल बीच में कोई कॉलेज बदल जा सकता है। जैसे मान लीजिए क्या होता है, क्रेडिट बेस्ड सिस्टम होता क्या है। क्रेडिट बेस्ड सिस्टम में ये होता है कि मान लीजिए आप कोई कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं, आपके पिताजी वहाँ पे किसी ज़िले में जॉब कर रहे हैं, फिर उनका ट्रांसफ़र हो जाता है तो आपके बीच में पढ़ाई छूट जाती है। तो उसके लिए क्या करना होगा, क्रेडिट बेस्ड सिस्टम हुआ तो आप इंडिया में कहीं भी जाएंगे तो आपको क्रेडिट के आधार पर प्रवेश दे दिया जाएगा। नई शिक्षा नीति में सिर्फ बीएड इंटर के बाद चार वर्षीय बीएड, स्नातक के बाद दो वर्षीय बीएड, परास्नातक के बाद एक वर्षीय बीएड। इसके बारे में मैंने आपको बताया ही कि जो बीएड होगा वो चार साल, दो साल, एक साल क्रमशः बारहवीं और स्नातक और परास्नातक के लिए होगा। तो ये नई शिक्षा नीति के मुख्य बिंदु हैं जो आपके साथ स्पष्ट रूप से साझा करने थे और आप इससे अवगत रहें, ये ज़रूरी है। आप अपने मित्र दोस्तों को, घर वालों को भी बताइए, नई शिक्षा नीति में जो परिवर्तन हो रहा है इसको बताइए और शेयर करिए वीडियो को, जिससे काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि सबको नई शिक्षा नीति देख लेकर काफ़ी उत्साहित होना चाहिए, क्योंकि ये एक परिवर्तन है जो आने वाले भविष्य में हमारे सुनहरे भविष्य का निर्माण कर सकता है। अभी और सारे परिवर्तन की आवश्यकता है, लेकिन ये पहला स्तर है, हमें इसका हृदय से स्वागत एवं अभिनंदन करना चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।